Hello and welcome back to channel once again. मेरा नाम है Ashish Gaikwad और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, जैसे कि आपको पता होगा कि Maharashtra में फाइनली DMER के रिक्रूटमेंट, DMER के वैकेंसीज आ चुके हैं। एंड मैंने पिछले वीडियो में एक वीडियो में बताया था जिसमें हमने इसके बारे में वीडियो बनाया था टेंथ मई को कि DMER के वैकेंसीज आ चुके हैं। एंड उसमें हमने इन जनरल इन्फॉर्मेशन जो आपको पता होनी चाहिए वो बताई थी। अभी तक अगर आपने वो वीडियो देखा नहीं है तो जाइए वो वीडियो को आप देख सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद। अब इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि DMER के प्रिपरेशन के लिए अगर आप सोच रहे हो तो उसका exam pattern कैसा रहेगा वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि एग्जैक्टली कितने क्वेश्चंस रहेंगे, कैसा पैटर्न रहेगा, पेपर पैटर्न क्या रहेगा, वो हम इन शॉर्ट यहाँ पर देखने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो एग्जाम की जो डेट है अभी तक ये इनक्लोज मतलब ये जो डेट है अभी तक आउट नहीं हुई है, बताई नहीं गई है। तो टाइम टाइम पे आपको जो हमारा जो ऑफिशियल वेबसाइट है DMER की, वहाँ पर हमें चेक करना पड़ेगा। फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर हम इसके अपडेट्स आपको देते रहेंगे। ठीक है, तो वीडियो को शुरू करते हैं। अब जब बात आती है एग्जाम पेपर पैटर्न की, तो DMER की अगर हम देखें तो वो हंड्रेड मार्क्स के लिए एग्जाम रहेगी जिसमें हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे। एवरी सिंगल करेक्ट आंसर को आपको एक मार्क मिलने वाला है, इसलिए hundred questions hundred marks. And यहाँ पर कोई भी निगेटिव मार्किंग स्कीम नहीं रहेगी, कोई भी निगेटिव मार्किंग स्कीम यहाँ पर नहीं रहेगी। ठीक है, तो ये बेसिक चीजें हमें समझनी जरूरी थी, ये एक बेसिक इंफॉर्मेशन। अब बात करते हैं कि ये एग्जाम का पैटर्न कैसे रहेगा। तो ये जो आपका एग्जाम है वो चार सेक्शंस में रहेगा। Section one, section two, section three and section four. ठीक है, अब ये जो सेक्शन वन रहेगा वो रहेगा मराठी, सेक्शन टू जो रहेगा वो रहेगा इंग्लिश, सेक्शन थ्री या फिर जो रहेगा वो रहेगा general knowledge, aptitude, reasoning etcetera. And जो लास्ट रहेगा सेक्शन फोर वो टेक्निकल या फिर नर्सिंग हम इसे कहेंगे, या फिर इसे टेक्निकल सब्जेक्ट कहते हैं। तो नर्सिंग के रिलेटेड यहाँ पर सेक्शन फोर में क्वेश्चंस रहेंगे। ठीक है, अब ये तो रहा सब्जेक्ट्स, ठीक है कि मराठी है, इंग्लिश है, जीके है, नर्सिंग है, लेकिन इसमें हर एक सेक्शन में कितने क्वेश्चंस आएंगे। तो मराठी के हो गए फिफ्टीन क्वेश्चंस, इंग्लिश के भी हो गए फिफ्टीन क्वेश्चंस, जीके एप्टीट्यूड के हो गए थर्टी क्वेश्चंस, एंड नर्सिंग के जो हो गए वो हो गए 40 क्वेश्चंस। तो 40 plus 30 70 plus 15 plus 15 that is 100। 100 total questions रहेंगे 100 मार्क्स के लिए, हर एक क्वेश्चन 15 मार्क्स के लिए। तो मराठी जब आप प्रिपेयर कर रहे हो 15 मार्क्स के लिए रहेगा, English 15 marks, GK and all 30 marks and nursing का जो है 40 मार्क्स के लिए यहाँ पर रहेगा। तो अगर आपको exam pattern पता चल गया तो exam pattern के बेसिस पर आप आपका जो प्रिपरेशन है वो स्टार्ट कर सकते हैं। कौन से सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है और कैसे अटेम्प्ट करना है और कैसे आप ज़्यादा स्कोर कर सकते हो, वो आपको हेल्प मिलेगी। अगर हम बात करें जो लैंग्वेज है, इस पेपर का जो लैंग्वेज है तो वो सिर्फ और सिर्फ मराठी, क्योंकि ये मराठी का रिलेटेड है और Maharashtra में है तो मराठी एंड इंग्लिश, सिर्फ ये दोनों लैंग्वेज में ही एग्ज़ाम होगी। और ये जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन होगी, ऑनलाइन टेस्ट है ये, ठीक है। तो ये चीज़ भी हमें समझना जरूरी है। So that's it about the exam pattern. 100 question है, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, हर एक राइट आंसर के लिए आपको एक मार्क मिलेगा। चार सेक्शंस है, 15, 15, 30, 40, इस प्रकार से क्वेश्चंस आएंगे मराठी एंड इंग्लिश में जो क्वेश्चंस रहेंगे। तो I hope आपको जो exam pattern के रिलेटेड कोई भी अगर डाउट था तो इस वीडियो के बाद वो डाउट आपका क्लियर हो चुका होगा। फिर भी अगर आपके कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। DMER के लिए हम एक बैच लेके आ रहे हैं काफ़ी जल्दी, तो उसका जो भी अनाउंसमेंट या फिर जो भी होगा वो हमारे इंस्टाग्राम पर हम बता देंगे एंड इवन हम यूट्यूब पे भी उसका वीडियो बना के आपको देंगे। लेकिन अगर आपको सबसे पहले एक्सेस चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दूंगा हमारे ऐप की, तो उस ऐप के लिंक पर आप क्लिक करिए, हमारा ऐप डाउनलोड करिए एंड जो पहले के जो कुछ यूज़र्स रहेंगे उनके लिए स्पेशल डिस्काउंट रहने वाला है, ठीक है। तो ऐप डाउनलोड करिए, क्योंकि जब हम ऐप पर वो जो कोर्स लॉन्च करेंगे तो सबसे पहले ऐप वालों को उनका एक्सेस मिलेगा एंड जब उसके बाद हम वो जो भी अनाउंसमेंट करेंगे तब बाकी लोगों को उसका एक्सेस मिलेगा, ठीक है। तो जो जल्दी आएगा उसको ज़रूर डिस्काउंट मिलने वाला है। सो इस वीडियो में बस इतना है। अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि हर एक सब्जेक्ट, अभी हमने देखा ना कि इतने सब्जेक्ट्स है, इसमें क्या है, इतने क्वेश्चंस है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि हर एक सब्जेक्ट में क्या पढ़ना है, सिलेबस। सो अगला जो वीडियो रहेगा उसमें हम बात करेंगे about the syllabus. So stay tune करें इस DMER series में ताकि ये आपको हेल्प करे to crack the exam, to prepare for the exam and get good score. So इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करें, वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करने के बाद जो नोटिफिकेशन का बेल है ना वो प्रेस करिए, क्योंकि काफ़ी लोग सिर्फ आते हैं, देखते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते या फिर नोटिफिकेशन बेल नहीं प्रेस करते और मिस करते हैं फिर ऐसे वीडियोस, ठीक है। तो वो भी कर लीजिए। आपके कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके बोल सकते हो। कोई भी चीज़ है अगर आपको सजेस्ट करनी है, पूछनी है, एडवाइस करनी है, वो भी आप कर सकते हो कमेंट बॉक्स में। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी और अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए शालोम, शांति और सलाम। Bye bye.